Hello kids and namaskar parents आज हमारी सबसे पहली class है Hindi की हमारी पिछली class जो थी अमें उसमें अक्षेस पढ़े थे क्यों कि हमने छोटे A से छोटी E तक पढ़े थे तो आज हम उसके आगे का पढ़ेंगे आ उसके आगे का सीखेंगे सबसे पहले हम छोटी E को revise करते हैं उसके आगे हम शुरू करेंगे, तो छोटी e हम कैसे लिखते हैं, छोटी e से इंदी, उसके लिए एक sleeping line, उसके बाद एक छोटी सी standing line, उसके बाद हम बनाएंगे one curve, then second curve, and then one standing line, इस तरह से हम लिखते हैं, छोटी e से Emily, यह तो हमने हमारा जो हमने कल पड़ाता हूँ, उसको revise करा, अब इसके आगे का हम शुरू करते हैं, तो छोटी e से Emily के बाद आता है, बड़ी e से eek, बड़ी e सी eek भी हम इसी तरह से लिखते हैं, पहले बनाएंगे एक sleeping line, फिर कर्फ और उसी के आगे से हम बनाते हैं, एक second curve, लाइक दिस, उसके बाद हम लाएंगे लास्ट में वान, एक small standing line, अब यह हो गया, इन दोनों में difference क्या है, बड़ी e से eek में उपर भी एक कर्व आता है, sleeping line के उपर हम एक small curve बनाएंगे, इस तरह से हम लिखते हैं, बड़ी उसे उल्लू, उसके लिए हम लिखेंगे, one sleeping line, then one curve, then second small curve, उसके बाद आता है, एक दूसरा small curve, तो छोटे उसे उल्लू लिखने के लिए, हम पहले बनाएंगे, एक small curve, और second small curve, तो हमने पड़ा, छोटी e से m ली, बड़ी e से e, छोटे उसे उल्लू, अब हमारा लास्ट आता है, बड़े उसे उन, उसका हम कैसे लिखेंगे, sleeping line, one curve, and second small curve, हमारा पहले हम एक curve बनाएंगे, और उसके नीचे से एक और दूसरा curve बनाएंगे, अब इन दोनों में क्या difference है, छोटे उसे उल्लू, अब बड़े उसे उन में हम यहापर बनाते हैं, center से एक sleeping line, और उसके नीचे से एक standing line, तो इस तरह से हम लिखेते हैं, बड़े उसे उन, तो आज हम रिवाइस, अब रिवाइस करते हैं, हमने आज टा पड़ा, हमने पड़ा, छोटी इसे इमली, बड़ी इसे एक, छोटे उसे उल्लू, बड़े उसे उन, So, kids, practice this at home, आप सब practice करेंगे घर पे, हमने कैसे करा है, and do your work neatly, okay? So, thank you.